जय माता दी। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर, जिसका नाम है Himachali Vlogger Krishna. और मैं कृष्णा करती हूँ आप सभी का स्वागत दिल की गहराइयों से। और आज का जो ब्लॉग है वो अभी मैं कर रही हूँ शाम के टाइम से शुरू। अभी शाम के हुए हैं साढ़े तीन और आज तारीख है नौ सितंबर 2022। तो आज हमारे जो है बिंदी सिंदूर जो भी सोलह सिंगार होते हैं वो सब खुल चुके हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था पीछे वीडियो में कि सोलह दिन तक हमारे सिंगार बिंदी लिपस्टिक कुछ नहीं लगाते हैं। तो अभी हमें तीन बजे के बाद का जो मुहूर्त मिला था उसमें हमने अपने जो सोलह सिंगार है वो सब कर लिए हैं। जैसे कि देखिए मैंने नेल पॉलिश लगा लिया है, मांग में सिंदूर भर लिया है, बिंदी लगा ली है, लिपस्टिक लगा ली है और यहाँ पर है भाभी जी। तो ये अभी अपना कर रहे थे, मैं अपना कर कर रही थी, बाकी और लोग <clears throat> अपना अपना सब कर रहे हैं। और पता भी नहीं चला कि ये जो पंद्रह दिन है कैसे बीत गए, क्या क्या हुआ, कुछ भी पता नहीं लगा। और इतनी जल्दी से वो दिन आ गया। चलो इतने दिनों तक तो चहल पहल लगी ही रही जो भी था, पर आज लास्ट है और आज के बाद ना सभी अपने अपने घर में अपना अपना काम और फिर हम अपना अपना काम। तो वैसे तो मेरा वीडियो बनाने का कोई इरादा नहीं था आज भी, क्योंकि मेरा जो मन है ना वो बिल्कुल नहीं करता कि मैं वीडियो बनाऊं, पर मैंने सोचा अपना जो हमारा रीति रिवाज है, हमारा जो कल्चर है वो मैं आप लोगों के साथ में थोड़ा सा शेयर कर दूं। तो जिस दिन तेरहवीं थी उस दिन भी मैंने आप लोगों तक वीडियो पहुंचाई थी। और तेरहवीं के बाद जो सोलहवें दिन होता है उसको हमारे गांव में धर्म शांति बोलते हैं और अपनी भाषा में कुछ और बोलते हैं, पता नहीं और जगह क्या-क्या बोलते हैं, इसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है। बाकी जो मुझे अपने गांव की अपने बारे में नॉलेज है वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो <clears throat> अभी हमने सभी लोगों ने शुभ मुहूर्त में बिंदी लिपस्टिक और जो लहसुन प्याज हींग वगैरह होता है ना वो सब खा लिया, यानी कि चख लिया है। इसके बाद का जो मुहूर्त था वो नहीं था। और ये वीडियो आज ही अपलोड कर रही हूँ, यानी कि अभी शाम को साढ़े तीन बजे अपलोड कर रही हूँ और आज ही आप लोगों तक पहुँच जाएगी। आप लोग लोगों का, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने भी मुझे इतने दिनों में आप लोगों ने मेरा साथ दिया है, सपोर्ट किया है। आप लोग कंटिन्यू मेरे साथ में बने हुए और सभी लोगों का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के बाद मैं यूट्यूब पे एक्टिवेट हो जाऊंगी डेली के लिए। और मैंने पहले भी आपको बताया था कि मेरे पास मैंने एक और गाय भी ले ली है, तो गाय का भी काम करना ज़रूरी है, बनता है। पर <clears throat> अब ऐसा नहीं है थोड़ा काम करने की जो हमें हमारे साथ में हस्बैंड जी भी है, उन्होंने भी बोला है कि थोड़ी हेल्प करवाएंगे। पर ऐसे होता है कि जो एक जेंट्स होता है ना उसको कमाने के लिए बाहर ही जाना पड़ता है। और हम लोग पहले ही आप लोगों को पता है कि हमारी जो स्थिति है ना आजकल वो बहुत ख़राब चली हुई है, तो ऐसे में घर से बाहर तो निकलना पड़ेगा ही, पर फिर भी जितना हमसे होगा, घर से होगा, बाहर से होगा, हम पूरी कोशिश करेंगे बाकी जो भी था हमारे मामा जी का बहुत अच्छे से निपट गया। और ये सिर्फ़ और सिर्फ ना भगवान की कृपा रही और जितने भी लोग थे जिन्होंने भी साथ दिया है उनका भी दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया। और ख़ासकर शुक्रिया अदा करूँगी माता रानी का और भगवान जी का, क्योंकि इस दुख की घड़ी में उन्होंने ही हमें संभाला है और उन्होंने ही हमें हौसला दिया है और उसी के बलबूते पे हमने जो भी किया हुआ है उसी के बलबूते पे किया है। और अभी टाइम होने लगा है, यहाँ पे देखिए पौने चार का टाइम होने लगा है, तो मैं चार बजे निकलूँगी काउ मिल्किंग करने के लिए और उसके बाद में मैंने निकलना है डायरेक्टली हॉस्पिटल के लिए, क्योंकि मेरा जो वंशु है उसकी तबीयत पिछले चार दिनों से बहुत ही ख़राब है। हम परसों भी डॉक्टर के पास गए थे और कल भी डॉक्टर के पास गए थे, पर उसका जो फीवर है ना वो उतर नहीं रहा है। ठंडे पानी की हम उसको पट्टियाँ रख रहे हैं, पर फिर भी वो अभी तक उसकी हालत सुधरी नहीं है। तो अब थोड़ा सा हमें ऐसे कि काम से थोड़ी सी फुर्सत हो गई है, जो भी काम थे वो निपट चुके हैं। हालांकि अभी कुछ एक और काम है जो करने हैं, चलो वो होते रहेंगे, उसका नहीं है कुछ नहीं। मेन अब हमारा जो भी है वो है दवाई लेने का। तो बस मैं सीधी काउ मिल्किंग करूँगी और बाल्टी भी यहीं रख के फिर मैं और चेतन वंशु के पापा और <clears throat> वंशु हम चले जाएंगे दवाई लेने। फिर जो भी होगा जैसे भी होगा आगे का मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। और यहाँ पे तो भाभी जी बैठे हैं, आप लोगों से बात नहीं करेंगे, पहले ही बोल देती हूँ, क्योंकि हमारे भाभी वीडियो में ज़रूर आ जाते हैं पर कैमरा के सामने ये बात नहीं कर सकते, उसके लिए भी मैं माफ़ी चाहती हूँ। और <clears throat> जो भी ब्लॉग है आज का वो बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा ब्लॉग है, यहीं पे ख़त्म करूँगी और बहुत जल्दी आप लोगों के साथ में मिलूँगी। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरी ओर से जय माता दी। आप सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.